नमस्कार, आप देख रहे हैं next9political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। Chandrashekhar Azad उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक उभरता हुआ दलित चेहरा अब कई पार्टियों की मुश्किलें बढ़ाने वाला है। Chandrashekhar Azad लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से नगीना सीट से जीतकर संसद पहुंचते हैं, उसके बाद से देखा गया कि लगातार दलितों, अल्पसंख्यकों और विद्यार्थियों के मुद्दे उठाते हैं, रोजगार के, शिक्षा के और पेपर लीक जैसे अहम मुद्दों पर कहीं ना कहीं अपनी भाषणों में बात रखते हैं। लेकिन अब एक बड़ा सवाल यही है कि Chandrashekhar Azad का उभरता हुआ कद क्या bsp की मुश्किल बढ़ाने वाला है? क्या मायावती का सियासी रसूख अब कहीं ना कहीं मुश्किलों में पड़ता हुआ नजर आ रहा है? Chandrashekhar Azad कई मौकों पर भले ही ये कह चुके हैं कि मायावती को अभी भी वो अपना नेता मानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं Chandrashekhar Azad ने खुद को एक दलित नेता के तौर पर आगे जरूर किया है, उभरता हुआ चेहरा है और इससे जाहिर सी बात है कि मायावती की मुश्किलें बढ़ने वाली है। बात करें अगर लोकसभा चुनाव की, तो लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से मायावती ने अकेले चुनाव लड़ने का निर्णय लिया, उसके बाद से 432 सीटों पर चुनाव लड़ा, एक भी सीट पर जीत हासिल नहीं हुई। वहीं उत्तर प्रदेश की दो सीटों पर Chandrashekhar Azad की पार्टी चुनाव लड़ती है, लेकिन नगीना से Chandrashekhar Azad जीत जाते हैं। और नगीना से Chandrashekhar Azad की जीत इसलिए भी अहम है क्योंकि मायावती ने वहीं से अपनी राजनीति की शुरुआत की थी। और इसके साथ ही इस लोकसभा चुनाव में अगर नजर डालें तो इंडिया गठबंधन के तमाम बड़े दिग्गज नेता भी वहां चुनाव प्रचार करते हुए नजर आए थे। यहां तक कि akash anand भी वहां गए, मायावती भी गई, लेकिन इसके बावजूद Chandrashekhar Azad की जीत होना यह अपने आप में दिखाता है कि Chandrashekhar Azad का सियासी रसूख कितना मजबूत है, खासतौर पर दलितों के बीच, मुस्लिमों के बीच। आपको बताते चलें कि समाजवादी पार्टी ने भले ही लोकसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन किया है, लेकिन मुश्किलें उसकी भी बढ़ने वाली हैं, क्योंकि Chandrashekhar Azad की यह योजना है कि उत्तर प्रदेश के साथ साथ बिहार और झारखंड, राजस्थान, पंजाब, महाराष्ट्र तक में जहां भी उपचुनाव होने हैं वहां पर दलित जो वोटर्स हैं उसको अपनी तरफ खींचना, अल्पसंख्यक जो वोट है उसको अपनी तरफ खींचना। और गौर करने वाली बात यह है कि नगीना सीट से Chandrashekhar Azad की जीत की भूमिका में मुस्लिम वोटर्स का भी काफी ज्यादा अहम योगदान था। और मुस्लिम वोटर्स के लिए खुद Chandrashekhar Azad ने कहा था कि मुस्लिमों ने मेरे ऊपर भरोसा जताया और इसका एहसान मैं कभी चुकता नहीं कर सकता। और समाजवादी पार्टी के अगर नजर डालें वोट बैंक पर, तो वहां पर कहीं ना कहीं दलितों और मुस्लिमों ने वोट डाला। ऐसे में अगर Chandrashekhar Azad विधानसभा चुनाव में या फिर उपचुनाव में जिस तरीके से वो कह चुके हैं कि 10 सीटों पर कहीं ना कहीं वो अपने प्रत्याशी उतारेंगे और विधानसभा की सभी सीटों पर जब 2027 में चुनाव होंगे तो अपने प्रत्याशियों का ऐलान करेंगे, सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। ऐसे ऐसे में समाजवादी पार्टी की मुश्किलें बढ़ने वाली है। इसके साथ ही मायावती का जो कोर वोटर है वो भी Chandrashekhar Azad की तरफ शिफ्ट होता हुआ नजर आएगा। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।